हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome to geography classes और आप सभी का फिर से स्वागत है remote sensing की एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो में, एक बेसिक वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो जब सन से चलती है उसके बाद अर्थ की तरफ आती है तो उसके साथ क्या होता है। पहले तो उसको वायुमंडल से गुजरना पड़ता है और फिर उसको earth surface से टकराना पड़ता है। तो ये जो दोनों कारक है यानी कि Atmosphere और earth surface, इनके साथ जो है EMR का इंटरेक्शन हम पढ़ेंगे कि वायुमंडल के साथ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की अंतरक्रिया कैसे होती है और फिर पृथ्वी के धरातल के साथ उसकी अंतरक्रिया कैसे होती है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो की चीज़ें समझने के लिए आपको जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है उसका कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारी पिछली क्लास थी, पिछला वीडियो था। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले उसको, उस कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन क्या होता है। वो आप इस मेरी वीडियो के माध्यम से भी कर सकते हैं या आपको अगर पहले से पता है तो आप इस वीडियो को जो है आगे समझ सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की वायुमंडल और पृथ्वी के साथ अंतरक्रिया किस प्रकार होती है। तो सबसे पहले जो है हम Interaction of EMR with atmosphere पढ़ेंगे कि हमारे वायुमंडल के साथ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की किस प्रकार से अंतरक्रिया होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को हमारे वायुमंडल को दो बार पार करना पड़ता है। दो बार कैसे पार करना पड़ता है? सबसे पहले तो जब सूर्य से जो ऊर्जा निकलती है और पृथ्वी तक पहुंचती है और उसके बाद हमारे सैटेलाइट के पास पहुंचती है, है ना, यही है remote sensing. तो सन से जो एनर्जी आई पहले पृथ्वी पर आएगी और उसके बाद जो है सेंसर के पास पहुंचेगी। तो इस प्रकार दो बार वायुमंडल को पार करना पड़ा। पहला जब सूर्य से धरातल की तरफ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आई और दूसरा जब यह पृथ्वी के तल से टकराकर सेंसर के पास पहुंची। तो इस प्रकार जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को दो बार हमारे वायुमंडल को पार करना पड़ता है। और जो है वायुमंडल को पार करते समय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ साथ क्या क्या क्रियाएं होती हैं एक बार इसको देखते हैं हम। सबसे पहले हम देखें एब्जॉर्प्शन या अवशोषण। ठीक है, एब्जॉर्प्शन या अवशोषण। अवशोषण क्या होता है? किसी भी प्रकाश का अवशोषण। इसको देखिए ध्यान में रखिए कि सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजर रहा है तो वायुमंडल से गुजरते समय उसका अवशोषण होगा, यानी कि वो सोख लिया जाएगा वायुमंडल के द्वारा, एब्जॉर्ब हो जाएंगी। ठीक है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो एब्जॉर्ब हो जाएंगी। ये एब्जॉर्प्शन बहुत ज़रूरी है हमारे वायुमंडल को गर्म रखने के लिए, है ना, ग्रीन हाउस इफेक्ट वगैरह इसी से होता है। तो ये एब्जॉर्प्शन हो गया। दूसरी जो प्रक्रिया है वो प्रकीर्णन होगी, यानी कि हमारे वायुमंडल में जो तत्व मौजूद है, जो गैसेज हैं, जो डस्ट पार्टिकल्स हैं, वाटर वेपर हैं, उनसे टकराकर जो वेवलेंथ है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, वो चारों तरफ जो है जो आएगी वो चारों तरफ जो है बिखर जाएगी। तो इसको जो है हम प्रकीर्णन कहते हैं कि वो चारों तरफ जो है वो बिखर जाएगी। इसके बाद तीसरी प्रक्रिया है ट्रांसमिशन या पारगमन, यानी कि जो एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं हुई और जो स्कैटर नहीं हुई वो पारगमन करके हमारे पृथ्वी के धरातल तक पहुंचेगी। और वास्तव में जब हम remote sensing की बात करते हैं तो Atmosphere से जो एनर्जी ट्रांसमिट होकर हमारी पृथ्वी पर आती है वही remote sensing के काम आती है। ओके, तो ये जो है इनका एक मोटा सा वो है। ट्रांसमिशन को हमें ध्यान रखना है कि जब Atmosphere के साथ इंटरेक्शन होता है EMR का तो सबसे ज़रूरी प्रक्रिया है ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन जितना ज़्यादा होगा remote sensing उतनी ही अच्छी होगी। वायुमंडल से जो है एनर्जी ट्रांसमिट होकर पृथ्वी के धरातल तक पहुंचनी चाहिए। इतना समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं अब। अब हम एब्जॉर्प्शन और स्कैटरिंग को अलग-अलग देखते हैं। ठीक है, एब्जॉर्प्शन जो है वो मुख्य रूप से क्या है? एब्जॉर्प्शन यानी कि सूर्य की किरणों का सोखा जाना या उसको जो है अवशोषित कर लेना वायुमंडल के द्वारा। अब वायुमंडल कैसे अवशोषित करेगा? जो ऑक्सीजन उसमें पाई जाती है, जो कार्बन डाइऑक्साइड उसमें पाई जाती है, जो वाटर वेपर उसमें पाई जाती है, वो हमारी जो वेवलेंथ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे। अब ये जो एब्जॉर्ब्ड एनर्जी है, ठीक है, जो एनर्जी वायुमंडल में एब्जॉर्ब्ड हो गई वो remote sensing के लिए यूज़ नहीं होगी। ओके, अब जो एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं हुई और पारगमित होकर जो है वो पृथ्वी के धरातल तक पहुंची, वो जो ट्रांसमिट एनर्जी पृथ्वी की सरफेस तक पहुंच रही है वो कुछ स्पेसिफिक स्पेक्ट्रल बैंड्स में पहुंच रही है। ठीक है, कुछ स्पेक्ट्रल बैंड हैं जिनके, जिनमें जो है एनर्जी पूरी तरह से ट्रांसमिट होकर पृथ्वी के धरातल पर आ रही है। ये जो ट्रांसपेरेंट स्पेक्ट्रल बैंड है इनको हम एटमॉस्फेरिक विंडोज़ कहते हैं। क्या कहते हैं इनको हम? एटमॉस्फेरिक विंडोज़ कहते हैं। अब जैसे ये नीचे का जो डायग्राम है इसको आप देखिए कि हमारी ये जो है अल्ट्रावायलेट रेज है, ठीक है, ये अल्ट्रावायलेट है, विजिबल है, इंफ्रारेड है, इंफ्रारेड है। तो ये जो इन स्पेक्ट्रल बैंड्स में जो एनर्जी आ रही है, ठीक है, यहाँ ये क्या है? ट्रांसमिशन है। ये क्या है? ट्रांसमिशन है। तो ट्रांसमिशन कितना है? ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट तक, और ये वेवलेंथ है, नीचे वाली जो है वो वेवलेंथ है। तो इस तरह अल्ट्रावायलेट रीजन में आप देख रहे हो कि यहाँ जो है, यहाँ तक जो है ये ट्रांसमिशन है, यानी कि ये एटमॉस्फेरिक विंडो है। इसके बाद जो है आप विजिबल स्पेक्ट्रम में देखेंगे, ये जो है विजिबल स्पेक्ट्रम है छोटा सा, इस विजिबल स्पेक्ट्रम में जो है हंड्रेड परसेंट जो है ट्रांसमिशन है एनर्जी का, यानी कि विजिबल स्पेक्ट्रम की जो एनर्जी है वो पूरी तरह से ट्रांसमिट होकर Atmosphere से earth surface पर पहुंच रही है। ओके, इसके बाद जो है इंफ्रारेड एनर्जी है, इस इंफ्रारेड में भी जो है जो ट्रांसमिशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसके बाद जो है इंफ्रा जो थर्मल इंफ्रारेड है और माइक्रोवेव है, या उसमें भी जो है जो ट्रांसपेरेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ ये जो छोटे छोटे आपको दिखाई दे रहे हैं बैंड, ये एक्चुअली क्या है, ये ट्रांसपे एटमॉस्फेरिक विंडोज़ हैं जिनमें जो है एनर्जी ट्रांसमिट हो रही है, यानी कि हमारे वायुमंडल को पार करके पृथ्वी के धरातल तक पहुँच रही है। अब यहाँ इस तरफ अगर आप देखेंगे, ये जो बड़ी वेवलेंथ है वन मीटर से जो है वन मिलीमीटर से वन मीटर, यहाँ आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा जो है ट्रांसमिशन है, यानी कि पूरी एनर्जी जो है हंड्रेड परसेंट तक ट्रांसमिट हो रही है। ये एक्चुअली लॉन्गर वेवलेंथ का जो है रीज़न है, यानी कि बड़ी तरंग दैर्ध्य है जिसको हम माइक्रोवेव कहते हैं ना, हम पीछे उसमें पढ़ चुके हैं। तो ये माइक्रोवेव रीजन है, इस माइक्रोवेव में जो है बड़ी तरंग दैर्ध्य जो है वो आसानी से बिना किसी उसके जो है एब्जॉर्प्शन के सीधा पृथ्वी के धरातल तक पहुंचती हैं। तो ये जो है एटमॉस्फेरिक विंडोज़ हैं, इनको यहाँ पर जो है वेवलेंथ में जो है मैंने बताया है कि विजिबल और इंफ्रारेड में जो है पॉइंट फोर से लेकर और टू माइक्रोमीटर तक जो है वो एटमॉस्फेरिक विंडो है। ये एक्चुअली ये वाला पार्ट है, ये वाला। इसके बाद मिड इंफ्रारेड में जो है वो थ्री माइक्रोमीटर से फाइव पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर तक है। तो ये जो है थ्री माइक्रोमीटर से फाइव पॉइंट फाइव तक का जो क्षेत्र है वो जो है ये वाला क्षेत्र है। और इसके बाद पॉइंट एट से लेके चौदह माइक्रोमीटर तक का जो है क्षेत्र है, पॉइंट एट से लेकर और चौदह माइक्रोमीटर तक का ये वाला क्षेत्र है। तो इस तरह जो है मिड इंफ्रारेड और थर्मल इंफ्रारेड में भी जो है स्पेक्ट्रल विंडो, एटमॉस्फेरिक विंडोज़ पाई जाती है। ठीक है, तो एब्जॉर्प्शन जहाँ Atmosphere उन स्पेक्ट्रल बैंड्स में जहाँ पर जो है एब्जॉर्प्शन नहीं होता है और सीधा एनर्जी ट्रांसमिट होकर earth surface पर पहुँच रही है, उसको हम एटमॉस्फेरिक विंडोज़ कहते हैं। एटमॉस्फेरिक विंडोज़ जो है remote sensing का आधार है। अब हम कुछ स्कैटरिंग की बात कर लें, एटमॉस्फेरिक स्कैटरिंग की बात कर रहे हैं हम। ये, ये जो स्कैटरिंग है इसका रोल क्या होता है remote sensing में, पहले हम इसको समझें। स्कैटरिंग क्या है? स्कैटरिंग का मतलब है कि इस तरह से जो है एनर्जी टकरा कर जो है चारों तरफ बिखर जाती है। जैसे आप देख रहे हो इसमें चारों तरफ से जो है एनर्जी स्कैटर हो रही है, तो यही जो है स्कैटरिंग है। अब इस स्कैटरिंग का हमारी remote sensing पर असर क्या पड़ता है? स्कैटरिंग क्या है? स्कैटरिंग से जो है, स्कैटरिंग का मतलब ये है कि अनवांटेड एनर्जी जो है वो हमारे सेंसर तक पहुंच रही है। ठीक है, अनवांटेड एनर्जी, जो एनर्जी हमें नहीं चाहिए। सेंसर को कौन सी चाहिए? रिफ्लेक्टेड एनर्जी चाहिए। लेकिन जो है ये कौन सी है? ये स्कैटर, स्कैटर्ड एनर्जी है। तो ये स्कैटर्ड एनर्जी, अनवांटेड एनर्जी है जो कि सेंसर तक पहुंच रही है, तो इसलिए जो है ये इमेज के कंट्रास्ट को कम करती है। दूसरा जो काम है वो स्कैटरिंग क्या करती है कि ये जो है स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस को कम करती है, यानी कि जो स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस हमारे धरातल से होते हैं उनको जो है ये कम करती है।
तो इस तरह जो है ये remote sensing में एक बाधा के रूप में हम इसको कह सकते हैं कि जो स्कैटरिंग है वो एक बाधा के रूप में जो है काम करती है। अब स्कैटरिंग के कुछ प्रकार हैं, ठीक है। स्कैटरिंग जो है वायुमंडल में किस प्रकार होती है, संक्षेप में इसको देख लेते हैं। सबसे पहले सिलेक्टिव और नॉन सिलेक्टिव स्कैटरिंग। सिलेक्टिव का मतलब ये है कि जो वेवलेंथ पर डिपेंड होती है, ठीक है, जो वेवलेंथ पर डिपेंड है उसको हम सिलेक्टिव कहते हैं। और नॉन सिलेक्टिव का मतलब ये है कि ये जो है वेवलेंथ पर डिपेंड नहीं है। और नॉन सिलेक्टिव जो हमारी स्कैटरिंग है इसमें सभी तरंग दैर्ध्यों की जो है छोटी से लेकर बड़ी तरंग दैर्ध्यों तक सभी का जो है स्कैटरिंग होती है, सभी का जो है प्रकीर्णन इसमें होता है। अब जो सिलेक्टिव जो हमारी रिमोट सिलेक्टिव सिलेक्टिव जो स्कैटरिंग है उसके देखें, सिलेक्टिव स्कैटरिंग के दो हिस्से हैं, पहला है रिले स्कैटरिंग और दूसरा है मी स्कैटरिंग। तो रिले स्कैटरिंग क्या है? रिले स्कैटरिंग का मतलब ये है कि वायुमंडल रूप से जो है गैसों के गैसों के द्वारा जो है रिले स्कैटरिंग होती है। ऊपर जो है जैसे ओजोन गैस जो है वो किरणों को अवशोषित कर लेती है। दूसरा जो आकाश हमें नीला दिखाई देता है वो भी रिले स्कैटरिंग के कारण ही जो है दिखाई देता है। इसको जो है कि इसको एक बार फिर से रिवाइज करें कि जब गैस का जो कण है, जो हमारा पार्टिकल साइज है वो वेव लेंथ से छोटा होता है तो रिले स्कैटरिंग होती है। और जब हमारा पार्टिकल साइज जो है वेव लेंथ के इक्वल होता है तो मी स्कैटरिंग होती है। और ये जो मी स्कैटरिंग है ये हमारे निचले वायुमंडल में होती है और मुख्य रूप से जो है डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर के द्वारा जो है ये होती है। ये डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर के द्वारा होती है। और जो हमारी रिले स्कैटरिंग है वो मुख्य रूप से गैसेस के द्वारा होती है, ठीक है। तो ये जो है एटमॉस्फेरिक स्कैटरिंग के बारे में हो गया। अब ये तो हो गया कि जो एनर्जी है वो इंटरेक्ट हो रही है हमारे Atmosphere के साथ। जब Atmosphere से ट्रांसमिट होकर एटमॉस्फेरिक विंडोज़ के माध्यम से जो है हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पृथ्वी के धरातल पर पहुँच गई, तो यहाँ पहुंचकर उसके साथ जो है क्या-क्या क्रियाएँ होती हैं अब उसको देख लेते हैं। यानी कि interaction of EMR with the earth surface. Earth surface पर EMR जो है वो किस तरह से इंटरेक्ट करता है। तो earth surface पर आने के बाद जो है EMR के साथ अवशोषण होता है, प्रकीर्णन, पारगमन, उत्सर्जन और परावर्तन, ठीक है। यहाँ हम देखें अवशोषण क्या होता है कि जो हमारी पृथ्वी की सरफेस है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी की सरफेस है, ये earth surface जो है वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेती है, है ना। एनर्जी, सन की एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, कोई भी धरातल है, चाहे सड़कें हैं चाहे भूमि है, वो सब की सब गर्म होती है ना। जब दिन में गर्म होती हैं, क्यों होती हैं? क्योंकि वो जो है एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है। इसी प्रकार जो है एनर्जी की स्कैटरिंग भी होती है। यहाँ जो है आप देख रहे हो कि ये एनर्जी जो है चारों दिशाओं में स्कैटर हो गई। परमिट होगी, परमि जो है पारगमन होगा, इसका मतलब क्या है कि जो एनर्जी है ये earth surface है और ये ट्रांसमिट होकर जो है नीचे तक चली जाती है, पारगमित होकर, यानी कि धरातल के नीचे तक चली जाती है। ये मुख्य रूप से जो है जो वाटर बॉडीज़ हैं उनमें होता है कि एनर्जी जो है पारगमित होकर नीचे चली जाती है। इसके बाद एनर्जी जो है उत्सर्जित भी होती है। उत्सर्जित एनर्जी क्या होती है? उत्सर्जन क्या होता है? जो एब्जॉर्ब एनर्जी है हमारी, है ना, जो हमारा धरातल है वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और उसके बाद वो गर्मी छोड़ता है, उसको हम जो है एमिशन कहते हैं। जैसे आप देखते हैं कि सूर्यास्त के बाद जो है गर्मी होती है, वो गर्म, उस समय सूर्य की गर्मी तो नहीं होती है, सूर्य तो नहीं होता, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हमें नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी गर्मी होती है। उसका कारण क्या है? एमिशन है, क्योंकि जो अवशोषित ऊर्जा है पृथ्वी के धरातल के द्वारा वो उत्सर्जित होती है, एमिट होती है। ओके, और वो लॉन्ग वेव में होती है, लॉन्ग वेव में होती है, उस जो है इंफ्रारेड रीजन में होती है वो। इसके बाद जो है रिफ्लेक्शन है। रिफ्लेक्शन सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है हमारी earth surface पर, जो remote sensing के काम आती है। एक्चुअली remote sensing में जिस एनर्जी का हम उपयोग कर रहे हैं, हमारा सेंसर जिस एनर्जी को रिकॉर्ड कर रहा है वो सन की रिफ्लेक्टेड एनर्जी है। ठीक है, जो रिफ्लेक्टेड एनर्जी है वो जो है हमारे सैटेलाइट तक पहुंचती है। तो इसको जो है, इसका मतलब जब earth surface पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पहुंचता है तो वहाँ सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है रिफ्लेक्शन, और हमारे वायुमंडल में सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है remote sensing के हिसाब से ट्रांसमिशन। ओके, अब हम क्योंकि रिफ्लेक्शन बहुत महत्वपूर्ण है तो इस रिफ्लेक्शन के बारे में थोड़ा सा जो है देख लें। रिफ्लेक्शन का मतलब है परावर्तित प्रकाश, यानी कि जो एनर्जी हमारे वायुमंडल के द्वारा जो है, हमारी पृथ्वी के द्वारा जो एनर्जी जो है रिफ्लेक्ट हो रही है, जो परावर्तित होकर वापस जा रही है, उसको जो है हम परावर्तन कहते हैं। सन से एनर्जी आती है, ठीक है, ये देख रहे हैं सन से एनर्जी आई और फिर ये जो है परावर्तित होकर वापस जा रही है, इसी को जो है हम परावर्तन कहते हैं। ये रिफ्लेक्टेड एनर्जी ही सेंसर के द्वारा जो है कैच की जाती है। अब ये जो रिफ्लेक्शन है ये दो प्रकार का होता है, एक स्पेकुलर और एक डिफ्यूज़। स्पेकुलर या नियमित परावर्तन का मतलब ये है कि ऐसा परावर्तन, ऐसा परावर्तन जिसमें जो हमारी सरफेस है वो स्मूथ होती है। ठीक है, अगर स्मूथ सरफेस है तो हमारा जो रिफ्लेक्शन है वो स्पेकुलर होगा, यानी कि जिस एंगल पर जो है हमारी एनर्जी आई है उसी एंगल पर एनर्जी जो है जाएगी। इसके बाद डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन वहाँ होता है जहाँ जो है, जो हमारी earth surface है वो रफ होती है। ठीक है, जहाँ रफ होती है वहाँ पर डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन होता है। और जो हमारी, जो हमारा रिफ्लेक्शन है वो, जैसे ये जो डायग्राम है ये आइडियल स्पेकुलर, इस डायग्राम में ये बताया गया है कि ये जो एनर्जी है जो रिफ्लेक्टेड एनर्जी है ये वास्तव में जो आइडियल है वो तो ये है कि जिस एंगल पर आए उसी एंगल पर जाए जाए, लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जब रिफ्लेक्शन होती है तो उसके साथ कुछ जो है स्कैटरिंग भी होती है। यहाँ आप देख रहे हो कि थोड़ा सा जो है स्कैटर्ड एरिया दिखाया गया है। इसका मतलब जब रिफ्लेक्शन होता है तो थोड़ा सा भी जो, थोड़ा सा जो है उसमें स्कैटरिंग भी होती है। तो इसको जो है कोई भी अर्थ पर चीज़ जो है वो आइडियल स्पेकुलर सरफेस हो ही नहीं सकती है, कोई आइडियल स्पेकुलर सरफेस नहीं हो सकती है। हाँ, नियर परफेक्ट स्पेकुलर रिफ्लेक्टर हो सकता है, ठीक है, पूर्ण रूप से जो है पूर्ण परावर्तन नहीं हो सकता है, हाँ उसके नज़दीक कुछ परावर्तन हो सकता है। इसी प्रकार पूरी तरह डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन भी नहीं हो सकता है। जब डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन होता है तो उसमें भी कुछ ना कुछ जो है परावर्तन जो है अंतरिक्ष में परावर्तित होता है। तो ये जो है रिफ्लेक्शन के बारे में हो गया। अब ये जो है जब हमारा हमारे जो सेंसर हैं उस तक जो है ये जो प्रक्रियाएँ हमने पढ़ी हैं, रिफ्लेक्शन, एमिशन और जो है ट्रांसमिशन, ये सारी जो है ये किस प्रकार सन से लेकर जो है सेंसर तक पहुंचती हैं। ये हमारा सन है, सॉरी सेंसर है, सन तो यहाँ है, ये सेंसर है। इस सेंस सन से जो एनर्जी आ रही है उसमें क्या है, कुछ एनर्जी स्कैटर हो रही है, ठीक है, ये स्कैटर्ड एनर्जी भी सेंसर तक पहुंचती है। उसके बाद सन से जो एनर्जी ट्रांसमिट हो गई वो हमारी earth surface पर आई और ये एनर्जी रिफ्लेक्ट होकर सेंसर तक पहुंची, ठीक है। यहाँ देख रहे हैं आप स्कैटर्ड एनर्जी भी सेंसर तक पहुंच रही है और फिर रिफ्लेक्टेड एनर्जी भी पहुंच रही है। इसके बाद कुछ एनर्जी Atmosphere के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाती है, ठीक है, ये Atmosphere की बात हो गई। अब धरातल पर क्या होता है, कुछ एनर्जी जो है रिफ्लेक्ट हो गई, ये आप इधर देख चुके हो। इसके बाद कुछ एनर्जी को Atmosphere जो है एब्जॉर्ब कर लेता है, यहीं पर ये सेंसर तक पहुंचती नहीं है। और इसके बाद कुछ एनर्जी हमारी earth surface के द्वारा एमिट भी होती है, ये रिफ्लेक्टेड एनर्जी नहीं है, एमिटेड एनर्जी है, और Atmosphere भी एनर्जी को एमिट करता है। तो इस तरह सेंसर तक जो है Atmosphere के द्वारा जो है एब्जॉर्ब और ट्रांसमिटेड एनर्जी भी पहुंचती है और धरातल के द्वारा जो है रिफ्लेक्टेड एमिटेड एनर्जी भी पहुंचती है। अब थोड़ा सा जो है हम स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस के बारे में पढ़ लें। रिफ्लेक्शन हमने अभी पढ़ा, और स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस का मतलब ये है कि विभिन्न स्पेक्ट्रल बैंड्स में जो है रिफ्लेक्शन अलग-अलग होता है। देखिए remote sensing का जो आधार है वो क्या है? remote sensing का आधार ये है कि जो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं वो डिफरेंट एनर्जी रिफ्लेक्ट करते हैं। जो सबसे पहले इमेज आपको दिखाई गई थी उस इमेज को एक बार दोबारा देखना कि उसमें जो बिल्डिंग है या वेजिटेशन है वो अलग-अलग तरह से जो है रिफ्लेक्शन कर रहा है, हर चीज़ रिफ्लेक्शन करती है। तो वो रिफ्लेक्शन जो है हमारे सेंसर के द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है।
तो स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस यानी कि अलग अलग स्पेक्ट्रल बैंड में जो है रिफ्लेक्टेंस होता है। तो इसमें सबसे पहले ये है कि किसी भी जो तरंग दैर्ध्य कोई भी जो वस्तु है वो जो स्पेक्ट्रल परावर्तन करती है उसके मान को, यानी कि कितना स्पेक्ट्रल परावर्तन उसने किया, उसे हम स्पेक्ट्रल सिग्नेचर कहते हैं। स्पेक्ट्रल सिग्नेचर का कॉन्सेप्ट है ये, यानी कि किसी स्पेक्ट्रल बैंड में कितना परावर्तन हुआ है वो जो है स्पेक्ट्रल सिग्नेचर कहलाता है। इसी प्रकार ये जो स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस है, ये स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस हमें जो है इमेज पर रंग या आभा के रूप में दिखाई देती है। ठीक है, जितना जैसा रिफ्लेक्शन किसी ऑब्जेक्ट का होगा वैसा ही वो इमेज पर दिखाई देगा। तो इस तरह रिफ्लेक्शन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है remote sensing के हिसाब से। अब यहाँ जो है अगर हम देखें, इस डायग्राम को जो है समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ ऊपर की तरफ आप देखेंगे इसमें जो है डिफरेंट बैंड्स हैं, ब्लू ग्रीन रेड है ना, blue green red, near infrared, short wave infrared, इसका जो है। और यहाँ नीचे आप देख रहे हैं वेवलेंथ है, ये वेवलेंथ है और ऊपर जो है इन बैंड्स का नाम लिखा हुआ है। यहाँ आप देख रहे हैं रिफ्लेक्टेंस है, यानी कि कितना रिफ्लेक्शन जो है कोई वस्तु कर रही है। अब हम एक एक कर्व को लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप वो देखिए जिस पर वाटर लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर लेक वाटर लिखा हुआ है, वो देखिए उसका जो कर्व है वो ये है, एक मिनट, उसका जो कर्व है वो ये है। अब इसमें आप देखिए कितना कम जो है इसमें रिफ्लेक्शन है और केवल ब्लू ब्लू ग्रीन रेड यहीं तक के इसमें जो है इसका जो है रिफ्लेक्शन है, यानी कि इससे बाहर जो है इंफ्रारेड और बाकी के बैंड्स में जो है ये रिफ्लेक्शन नहीं करता है। अर्थात अगर हमें वाटर बॉडी के बारे में पढ़ना है तो हमें जो है इसी विजिबल स्पेक्ट्रम में इसको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरी फीचर देखिए, हम वेजिटेशन का लेते हैं। वेजिटेशन का जो कर्व है वो देखिए ये है, वेजिटेशन का जो कर्व है वो ये है, है ना, ये वाला कर्व है। तो इस कर्व को आप जो है देखिए समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ विजिबल बैंड में इसका एक जो है पीक है जो ग्रीन कलर है, इसमें आप देख रहे हैं ग्रीन कलर में जो है ये रिफ्लेक्टेंस ज़्यादा कर रहा है। कोई भी वस्तु का रंग हमें कैसे दिखाई देता है, वेजिटेशन हमें ग्रीन क्यों दिखाई देती है, क्योंकि वो ग्रीन कलर को रिफ्लेक्ट ज़्यादा करती है, बाकी ब्लू और रेड को वो एब्जॉर्ब कर लेती है और ग्रीन को रिफ्लेक्ट करती है, इसलिए वो हमें ग्रीन नज़र आती है, ठीक है। तो इस तरह ये जो वेजिटेशन है ये ग्रीन बैंड में रिफ्लेक्ट कर रही है, ब्लू में और रेड में नहीं कर रही है। उसके बाद आप देखेंगे कि ये इंफ्रारेड रीजन में जाकर जो है, इस इंफ्रारेड रीजन में जाकर जो है, यहाँ पर ये इंफ्रारेड रीजन है, इसमें जाकर जो है ये फिर से रिफ्लेक्शन इसका बहुत ज़्यादा है। और यहाँ जो है हम शॉर्ट वेव में देखेंगे तो यहाँ भी जो है इसका रिफ्लेक्शन है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रिफ्लेक्शन है वो नियर इंफ्रारेड क्षेत्र में है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमें वेजिटेशन का अध्ययन करना है तो हमें ऐसे सेंसर की ज़रूरत होगी जो कि नियर इंफ्रारेड के स्पेक्ट्रल बैंड में जो है remote sensing करे।
ओके, तो इस तरह से जो है स्पेक्ट्रल बैंड की जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। रिमो जो सेंसर है उनको इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि वो विभिन्न स्पेक्ट्रल बैंड्स में जो है, जो एनर्जी है उसको रिकॉर्ड करें। इसी प्रकार जो है आप ड्राई सॉइल का देखिए, ड्राई सॉइल का कर्व देखिए, ये जो है ड्राई सॉइल का है। इसमें आप देखेंगे कि ये भी जो है नियर इंफ्रारेड रीजन में जो है वो अच्छे से आ, कर रही है। यहाँ आप देखेंगे कि ये 40-50 प्रतिशत तक जो है इसका रिफ्लेक्शन है। यहाँ भी आप देखेंगे कि ये जो है जो हमारा विजिबल पोर्शन है, इस विजिबल पोर्शन में भी ये 15 से 20 परसेंट का रिफ्लेक्शन कर रहा है। तो इस तरह जो हमारी सूखी मिट्टी है उसका जो है उसको हम विजिबल में भी देख सकते हैं और इंफ्रारेड में भी देख सकते हैं। इसी प्रकार हमारी जो वेट सॉइल होगी, ये देखिए वेट सॉइल है, ये वेट सॉइल है, इस वेट सॉइल का जो रिफ्लेक्शन कर्व है वो ये है। तो ये जो रिफ्लेक्टेंस कर्व है ये हमें बता रहा है कि नियर इंफ्रारेड में भी जो नियर इंफ्रारेड क्षेत्र में जो है काफ़ी अच्छा जो है रिफ्लेक्शन इसका होता है। ठीक है, ये जो कर्व हमने बनाए हैं ये सारे, इसको जो है क्या कहा गया है, इसको स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस कर्व कहा जाता है। यानी कि रिफ्लेक्शन को हम जब ग्राफ के माध्यम से दिखाते हैं तो उसको स्पेक्ट्रल रिफ्लेक्टेंस कर्व कहा जाता है। ओके, अब थोड़ा सा जो है इस कॉन्सेप्ट को और देख लेते हैं कि हमारी जो मल्टीपल remote sensing और जो है ये क्या है। मल्टी स्पेक्ट्रल remote sensing का मतलब क्या है? मल्टी स्पेक्ट्रल remote sensing का मतलब ये है कि हम एक से ज़्यादा स्पेक्ट्रल बैंड में remote sensing करते हैं। अभी हमने पीछे रिफ्लेक्टेंस कर्व देखा कि अलग अलग वस्तुओं का रिफ्लेक्शन अलग अलग बैंड में अलग होता है, तो इसलिए जो है हम बहुत सारे बैंड में remote sensing करते हैं, उसको हम जो है मल्टी स्पेक्ट्रल remote sensing कहते हैं। हाइपर स्पेक्ट्रल remote sensing का मतलब ये है कि remote sensing के बहुत नैरो बैंड्स में हम remote sensing करते हैं। जैसे विजिबल पोर्शन के तीन बैंड है, ब्लू ग्रीन रेड, लेकिन उसी को हम सात बैंड में भी डिवाइड कर सकते हैं और उसी को हम और भी नैरो बैंड्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो इस तरह जो बिल्कुल नैरो बैंड्स में जो remote sensing होती है, बिल्कुल छोटे जो स्पेक्ट्रल बैंड है उनमें remote sensing होती है, उसको हाइपर स्पेक्ट्रल remote sensing कहा जाता है। थर्मल remote sensing में क्या होता है कि जो थर्मल एनर्जी earth surface से रेडिएट होती है, ये हमारी earth surface है, एब्जॉर्प्शन के द्वारा ये गर्म हुई, ठीक है, अवशोषण किया इसने सूर्य के प्रकाश का और ये गर्म हुई, तो जो एनर्जी रेडिएट होगी उसको हम थर्मल एनर्जी कहते हैं और ये earth surface से जो है जो रेडिएट होती है ये सेंसर तक पहुंचती है। ये रिफ्लेक्टेड एनर्जी में काम नहीं करता। जो हमारी थर्मल remote sensing है ये रिफ्लेक्टेड एनर्जी को यूज़ नहीं करता, बल्कि ये जो एमिटेड एनर्जी है, जो उत्सर्जित प्रकाश है धरती का, उस पर जो है ये काम करता है। और माइक्रोवेव remote sensing में क्या होता है, जो माइक्रोवेव रीजन में काम करता है, माइक्रोवेव जो हमारी तरंग दैर्ध्य है, क्योंकि वो बड़ी तरंग दैर्ध्य है, तो ये जो है ख़राब मौसम में भी जो है कार्य कर सकता है। माइक्रोवेव में क्या होता है कि ये खुद की एनर्जी, ये जो है सेंसर है, ये खुद की एनर्जी जो है अर्थ पर भेज रहा है और फिर उस, वो जो एनर्जी रिफ्लेक्टेड है उसको जो है उसको जो है ये रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है। माइक्रोवेव remote sensing खुद की एनर्जी भेज रहा है और फिर उसको जो है रिकॉर्ड कर रहा है। तो इस तरह ये जो दोनों remote sensing हैं, thermal remote sensing and microwave remote sensing, ये क्या है, बड़े तरंग दैर्ध्य पर काम करती हैं। तो इनके द्वारा जो है दिन और रात में भी काम किया जा सकता है। ये ऐसा नहीं है कि सूर्य के प्रकाश में ही, ये जो रिफ्लेक्टेड remote sensing है, ये वाले जो दोनों हैं ऊपर वाले, ये रिफ्लेक्टेड क्षेत्र में काम करते हैं, इसलिए जो है ये केवल दिन में ही काम कर सकते हैं। लेकिन जो हमारी थर्मल remote sensing और माइक्रोवेव remote sensing जो है बड़े तरंग दैर्ध्य में काम करता है, इसलिए ये दिन और रात कभी भी कार्य कर सकता है। उम्मीद करती हूँ कि ये समझ आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को अंत।